दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों के रिवीजन के क्रम में इस वीडियो में प्रस्तुत है worldgeography यानी विश्व के भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन। इसमें हम कृषि और पशुपालन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों कृषि और पशुपालन से संबंधित कई ऐसे प्रश्न हैं जो परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं। उनके दृष्टिगत आइए देखते हैं महत्वपूर्ण प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, विश्व के निम्नलिखित प्रदेशों में किसमें खट्टे रसीले फलों का उत्पादन बहुत विकसित है? तो आप जानते हैं भूमध्य सागरीय प्रदेश में। भूमध्य सागरीय प्रदेश खट्टे और रसीले फलों के उत्पादन के लिए विकसित क्षेत्र हैं और भूमध्य सागरीय जलवायु प्रदेश को उपोष्णकटिबंधीय शुष्क ग्रीष्म जलवायु प्रदेश भी कहा जाता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन से देश में दुनिया का सबसे बड़ा कृषि भूमि क्षेत्र है? ऑप्शन है रूस, चीन, अमेरिका या भारत। तो सही उत्तर संयुक्त राज्य अमेरिका में है। दोस्तों आप जान लीजिए संयुक्त राज्य अमेरिका में विश्व का सबसे बड़ा कृषि भूमि क्षेत्र है और कृषि भूमि क्षेत्र के मामले में भारत दूसरे और चीन तीसरे स्थान पर है। अगला प्रश्न है, पेड़ों की कतारों के बीच में फसलें उगाने को क्या कहते हैं? तो उत्तर है तोंग्या प्रणाली। आप जान लीजिए पेड़ों की कतारों के बीच में फसल उगाने को तोंग्या प्रणाली या तोंग्या सिस्टम कहते हैं। ये म्यांमार में की जाने वाली स्थानांतरित कृषि का रूपांतरित रूप है। अगला प्रश्न है, कौन सी तिलहन की एक किस्म है? ऑप्शन देखिए, लाइबेरिका, अरेबिका, रोबस्टा या तारामीरा। तो सही उत्तर तारामीरा। तारामीरा सरसों या तिलहन की एक प्रजाति है और जो लाइबेरिका, अरेबिका और रोबस्टा ये कॉफ़ी की प्रजातियां हैं। अगला प्रश्न है, किस कारण से विश्व रेशम उत्पादन में कमी आई है? मांग में कमी से, कुशल कारीगरों की कमी से, फायदेमंद मूल्य की कमी से या मानव निर्मित फाइबर की प्रतिस्पर्धा से? तो सही उत्तर मानव निर्मित फाइबर की प्रतिस्पर्धा से रेशम उत्पादन में कमी आई है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में किसमें चावल की कृषि के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र आता है? चीन, भारत, जापान या फिलीपींस? तो सही उत्तर फिलीपींस, ऑप्शन डी। दोस्तों आप जान लीजिए कि फिलीपींस में इन आंकड़ों में दिए गए इसमें विकल्पों में चावल की कृषि के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र आता है। अगला प्रश्न है, विश्व का धान जीन बैंक कहाँ पर स्थित है? तो सही उत्तर है धान जीन बैंक जो है ये फिलीपींस में स्थापित किया गया है। कहाँ पर? ये अंतर्राष्ट्रीय धान शोध संस्थान लास बनास फिलीपींस में स्थापित किया गया है और अंतर्राष्ट्रीय चावल शोध संस्थान की स्थापना 1960 में की गई थी।
अगला प्रश्न है, कौन सा फल उष्णकटिबंधी नहीं है? अखरोट, नारियल, सेब या काजू? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा सेब, उष्णकटिबंधी फल नहीं है। अगले प्रश्न पर आते हैं, एक फसली कृषि विशेषता होती है किसकी? तो आप सभी जानते हैं दोस्तों, एक फसली कृषि व्यापारिक अन्य कृषि की विशेषता होती है। अगला है, कौन एक चलवासी कृषि नहीं है? चेना, झूमिंग, मिल्पा या फेजेंडा? तो सही उत्तर फेजेंडा। फेजेंडा चलवासी कृषि नहीं है। क्यों? क्योंकि आप जान लीजिए फेजेंडा जो है काफ़ी के ब्राज़ील के कहवा बागानों को फजेंडा कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किस फसल में एजोला एनाबीना जैव उर्वरक का उपयोग किया जाता है? गेहूं, चावल, सरसों या कपास में? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा चावल में एजोला एनाबीना बायो फर्टिलाइजर का उपयोग किया जाता है। अगले प्रश्न पे आते हैं, नील हरित शैवाल निम्नलिखित में से किस एक फसल की पैदावार बढ़ाने के लिए जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग में लाया जाता है? तो सही उत्तर धान के फसल में। दोस्तों नील हरित शैवाल या ब्लू ग्रीन एल्गी, इसका प्रयोग धान की फसल में जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है। अगला प्रश्न है, अल्फा अल्फा क्या है? तो अल्फा अल्फा दोस्तों ये जो है एक प्रकार की घास है और ये मटर परिवार फावेसिए का फूल देने वाला एक पौधा है जिसकी खेती महत्वपूर्ण पशु चारे के रूप में की जाती है। अगला प्रश्न है, मोका काफ़ी कहाँ उगाई जाती है? तो मोका काफ़ी उगाने का जो क्षेत्र है वो यमन है। मोका काफ़ी यमन में उगाई जाती है। मोका नामक बंदरगाह से निर्यात के कारण इसका नाम मोका पड़ा है। अगला प्रश्न है, कौन सा एक चाय में नहीं पाया जाता है? थीन, कैफीन, टेनिन या मार्फिन? तो सही उत्तर मार्फिन जो है ये चाय में नहीं पाया जाता है। चाय में theanine, caffeine, polyphenols, tannin, theobromine, theophylline आदि तत्व पाए जाते हैं, मार्फिन नहीं पाया जाता है। अगला प्रश्न है, हेरोइन प्राप्त होती है किससे? भांग, अफीम पोस्ता, तंबाकू या सुपारी से? तो सही उत्तर है अफीम पोस्ता से। दोस्तों हेरोइन का उत्पादन अफीम के पोस्ता से किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित किस देश समूह में मक्का मुख्य भोजन के रूप में प्रयोग में आता है? पश्चिमी यूरोप, रूस, मध्य अफ्रीका या दक्षिण पूर्व एशिया में? तो सही उत्तर मध्य अफ्रीका में, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। दोस्तों मक्का मध्य अफ्रीकी देशों में मुख्य भोजन के रूप में प्रयोग में लाया जाता है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में किस एक में पहली बार उच्च उपज किस्म बीज विकसित किए गए थे? ऑप्शन है आपके अर्जेंटीना, चीन, मैक्सिको या भारत। तो सही उत्तर उच्च उपज बिस्म, उच्च उपज किस्म बीज सबसे पहले मैक्सिको में विकसित किए गए थे। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, कत्था बनाने के लिए किस पेड़ की लकड़ी का प्रयोग होता है? तो आप जान लीजिए, खैर पेड़ की लकड़ी का प्रयोग कत्था बनाने के लिए किया जाता है। एक और महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मूंगफली का मूल स्थान क्या है? तो सही उत्तर है पराग्वे की घाटी। देखिए, पराग्वे की घाटी कहाँ पर है? तो ये दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के पराग्वे की घाटी, माटो ग्रासो और ब्राज़ील और आसपास के क्षेत्रों को जो है ये मूंगफली का मूल स्थान माना जाता है। तो यहाँ पर जो है ये ब्राज़ील सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सहतूश जो कि विश्व का सबसे सुंदर, गर्म और हल्का ऊन माना जाता है, ये कहाँ पैदा होता है? नेपाल, उज्बेकिस्तान, चीन और बांग्लादेश। तो सही उत्तर चीन, ऑप्शन सी। सहतूश विशेष प्रकार का गर्म ऊनी शाल है जो तिब्बत में पाए जाने वाले तिब्बती एंटीलोप अथवा चीरू के बालों से तैयार किया जाता है। अगला प्रश्न है, शहतूश शाल बनाई जाती है किसके बालों से? तो आप जानते हैं ये चीरू के बालों से बनाई जाती है। चीरू का निवास चीनी स्वायत्त क्षेत्र तिब्बत में स्थित है। अगला प्रश्न है, एपीकल्चर एक वैज्ञानिक विधि है जो किसके उत्पादन से संबंधित है? तो एपीकल्चर मधुमक्खी पालन और शहद उत्पादन से संबंधित है। अगला प्रश्न है, वीटीकल्चर किसे कहते हैं? तो अंगूर का व्यापारिक उत्पादन वीटीकल्चर कहलाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, यूरोप और उत्तरी अमेरिका में बीफ की एक सुरक्षित और स्वस्थ खाद्य छवि को जिसने नष्ट किया है किसने? बर्ड फ्लू रोग, मैड काउ रोग, सुअर पालन में प्रयुक्त विधियां या कुक्कुट पालन विधियों ने? तो सही उत्तर मैड काउ रोग ने। आप जान लीजिए दोस्तों कि मैड काउ रोग पहली बार ब्रिटेन में सामने आया। इस रोग के कारण ब्रिटिश बीफ इंडस्ट्री बुरी तरह प्रभावित हुई थी। अगला प्रश्न है, दुग्ध उत्पादन में किस देश का प्रथम स्थान है? आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, दुग्ध उत्पादन में किस देश का प्रथम स्थान है? चीन, भारत, अमेरिका या ऑस्ट्रेलिया? तो सही उत्तर भारत का। दोस्तों आप जान लीजिए कि राष्ट्रीय दुग्ध विकास बोर्ड एनडीडीबी जो है इसके आंकड़ों के अनुसार वर्ष 20 से 22 और में इसमें 223 मिलियन टन उत्पादन के साथ विश्व का शीर्ष दुग्ध उत्पादक देश बना है।
अगला प्रश्न है कि किसे विश्व का चीनी का कटोरा कहा जाता है, आपको बताना है। तो सही उत्तर चीनी का कटोरा दुनिया का क्यूबा को कहा जाता है। अगला है, ब्राजील में विशाल कहवा बागानों को क्या कहा जाता है? स्टेट, स्टेंसियाज, कलखोजेस या फजेंडा? तो सही उत्तर है ब्राजील में फजेंडा एक प्रकार का बागान है, यहाँ कहवा का उत्पादन होता है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, कौन सा देश विश्व का सबसे अधिक केसर उत्पादन करने वाला देश है? स्पेन, ग्रीस, न्यूजीलैंड या ईरान? तो सही उत्तर ईरान, ऑप्शन डी। याद रखिएगा दोस्तों, एफ ए ओ के आंकड़ों के अनुसार ईरान विश्व का सर्वाधिक केसर उत्पादन करने वाला देश है। अगला प्रश्न है, सरसों की मिश्रित खेती किसके साथ होती है, यानी किस फसल के साथ? ऑप्शन है सूरजमुखी, मटर, मक्का या गेहूं के साथ। तो सही उत्तर गेहूं के साथ। याद रखिएगा ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। और सरसों रबी की फसल है, इसकी खेती जो है ये गेहूं के साथ मिश्रित रूप से की जाती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक क्षेत्र विश्व का ब्रेड बास्केट के नाम से जाना जाता है, आपको बताना है। तो सही उत्तर स्टेपी क्षेत्र। स्टेपी क्षेत्र को विश्व के ब्रेड बास्केट के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, विश्व हरित क्रांति के जनक कौन थे, आपको बताना है। तो सही उत्तर है विश्व हरित क्रांति के जनक नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलाग हैं। अब जान लीजिए कि जो ग्रीन रिवॉल्यूशन है उसके जनक नॉर्मन बोरलाग थे, जिनके प्रयासों से कृषि क्षेत्र में उत्पादन में वृद्धि हुई थी। अगला प्रश्न है, उत्तर पूर्व भारत में झूमिंग, मलेशिया में लदांग और जैरे की तराई में मासोले, ये स्थानीय शब्द किसको प्रदर्शित करते हैं या किसको व्यक्त करते हैं? तो सही उत्तर है इसको स्थानांतरित कृषि कहा जाता है। स्थानांतरित कृषि को उत्तर पूर्व भारत में झूमिंग, मलेशिया में लदांग और जायरे की तराई में मासोले कहा जाता है। अगला प्रश्न है, कौन से क्षेत्र की मुख्य फसल चावल है? विषुवत रेखी, स्टेपी, उष्णकटिबंधीय मानसूनी या भूमध्य सागरी? तो सही उत्तर है उष्णकटिबंधीय मानसूनी क्षेत्र की मुख्य फसल चावल है और यहाँ पर धान की खेती बहुतायत से की जाती है। अगला प्रश्न है, म्यांमार को किस रूप में जाना जाता है? सुदूर पूर्व का धान का कटोरा, मत्स्य ग्रहण स्वर्ग, जहाज मरम्मत कार्यशाला या प्रमुख तेल उत्पादक? तो सही उत्तर है सुदूर पूर्व का धान का कटोरा। आप जान लीजिए कि सुदूर पूर्व का धान का कटोरा के रूप में म्यांमार या बर्मा को जाना जाता है।
अगला प्रश्न है, मृदा रहित कृषि को क्या कहते हैं? जल संवर्धन, आर्द्रता संवर्धन, अंतराल फसलन या रेशम उत्पादन। तो सही उत्तर है जल संवर्धन, ऑप्शन ए। आप जान लीजिए दोस्तों, मृदा रहित कृषि को हाइड्रोपोनिक्स या जल संवर्धन कहा जाता है। पौधों के लिए आवश्यक खनिज लवणों को जल में मिलाकर कृषि का कार्य किया जाता है। अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया की सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल क्या है? ऑप्शन है आपके मक्का, जौ, गेहूं या चावल। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? गेहूं। देखिए, गेहूं ऑस्ट्रेलिया की मुख्य खाद्यान्न फसल है जिसका सर्वाधिक उत्पादन न्यू साउथ वेल्स और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया राज्यों में होता है। अगला है, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा पड़ोसी देश अफीम का सर्वाधिक उत्पादक है? पाकिस्तान, अफगानिस्तान, श्रीलंका या मालदीव? तो सही उत्तर अफगानिस्तान। अगर आप देखें तो वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट 2022 के अनुसार भारत के पड़ोसी देशों में अफीम यानी ओपियम का सर्वाधिक उत्पादन अफगानिस्तान में होता है। अगला प्रश्न है, कृषि उत्पादों की कोटि किस प्रकार निर्धारित की जाती है? आपको बताना है। आईएसआई, पारिस्थितिकी उत्पाद, एगमार्क या हरित उत्पाद। तो सही उत्तर है एगमार्क, ऑप्शन सी। आप जान लीजिए कि एगमार्क केंद्र सरकार द्वारा प्रायोजित योजना है जो कृषि उत्पाद के ग्रेडिंग और मार्केटिंग अधिनियम उन्नीस सौ सैंतीस के अंतर्गत कृषि और संबद्ध उत्पादों की ग्रेडिंग और मानकीकरण को प्रोत्साहित करती है। अगला प्रश्न है, अनेक प्रकार की शराब और शैंपन के लिए कौन सा क्षेत्र प्रसिद्ध है? आपको बताना है। तो सही उत्तर भूमध्य सागर, ऑप्शन सी। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। भूमध्य सागरीय क्षेत्र अनेक प्रकार की शराब और शैंपेन के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, वह पुष्पकलिका जिसे मसाले के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन है दालचीनी, इलायची, लौंग या धनिया। तो सही उत्तर है लौंग का पुष्पकलिका के रूप में प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, I R twenty किस चीज़ की अधिक पैदावार देने वाली किस्म है? आपको बताना है। तो सही उत्तर ये धान की किस्म है यानी चावल। आप जान लीजिए I R twenty धान की मध्यम प्रजाति है, ये स्टेम बोरर की प्रतिरोधी है। अगला प्रश्न है, यूरोप में आलू की पैदावार किसने शुरू की थी? जर्मन, स्पेनिश, डच या पुर्तगीज? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर है स्पेनिश लोगों ने। सबसे पहले आलू की खेती दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में की गई। यहाँ से आलू की कृषि की जानकारी सबसे पहले स्पेन में पहुंची, इसलिए यूरोप में आलू की पैदावार स्पेनिशों ने प्रारंभ की थी।
अगला प्रश्न है कि कृषि भूमि को किस रूप में परिभाषित किया जाता है? तो सही उत्तर है कुल कृषि भूमि में कुल परती भूमि और शुद्ध बुआई की गई भूमि शामिल होती है। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा कुल परती भूमि प्लस निबल बुआई की गई भूमि, इसको कृषि भूमि कहा जाता है। अगला प्रश्न है दियारा भूमि क्या होती है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है दियारा भूमि जलोढ़ मैदान को कहा जाता है और बाढ़ के समय नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी और सिल्ट मिट्टी के किनारे मैदानों में फैल जाती हैं, इनका ढाल कम हो जाता है। इसे ही बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश में दियारा भूमि कहा जाता है। अगला प्रश्न है मूंगफली कहाँ की प्रमुख फसल है, आपको बताना है। तो सही उत्तर यहाँ पर ऑप्शन है जॉर्जिया, गैम्बिया, घाना और ग्वाटेमाला। तो इसमें गैम्बिया की प्रमुख फसल मूंगफली है और यहाँ के सकल घरेलू उत्पाद में मूंगफली की हिस्सेदारी अन्य फसलों से अधिक है। अगला प्रश्न है सैक्रामेंटो सान जोआक्विन घाटी जो अमेरिका में अंगूर और सिट्रस यानी नींबू वंश फलों के लिए उत्पादन के लिए विख्यात है, ये किस राज्य में स्थित है? तो सही उत्तर है कैलिफोर्निया राज्य में, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कौन सा कथन सही नहीं है, आपको बताना है। घाना में कोको की कृषि लोकप्रिय है, यहाँ पर आप देखिए सही है। कहवा ब्राजील की महत्वपूर्ण बागानी फसल है, सही है। श्रीलंका चाय के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, सही है। गन्ना मलेशिया की प्रमुख बागानी फसल है, ये आपका सही नहीं है क्योंकि गन्ना जो है, गन्ना नहीं, मलेशिया की प्रमुख बागानी फसल रबर है, गन्ना बागानी फसल में शामिल नहीं है। अगला प्रश्न है तुंग्या कृषि जहाँ की जाती है वो है, तो याद रखिएगा तुंग्या कृषि म्यांमार में की जाती है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर आते हैं, सूची एक का सूची दो से सुमेलन कीजिए और दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करिए। फसल और जो है क्षेत्र का मिलान आपको करना है। तो आप देख सकते हैं रबर बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, रबर मलेशिया की, याद रखिएगा। कहवा कोलंबिया की, जैतून इटली का और गन्ना मॉरिशस का प्रमुख फसल है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा, चार तीन दो और एक। अगला प्रश्न है एक फसली प्रणाली जिसके अंतर्गत फसलों को रोपण किए गए पेड़ों की कतारों के बीच के स्थान में उगाया जाता है क्या कहलाती है? तो सही उत्तर है ये एले क्रॉपिंग कहलाता है। याद रखिएगा एले क्रॉपिंग के अंतर्गत फसलों को रोपण किए गए पेड़ों की कतारों के बीच के स्थान में लगाया जाता है।
अगला प्रश्न है, गहन आजीविका बसे विशिष्ट क्षेत्र में अपनाई जाती है जिसमें क्या होता है? तो सही उत्तर है ऐसे क्षेत्र जहां पर उच्च जनसंख्या घनत्व और निम्न तकनीकी है वहां पर जो है गहन आजीविका अपनाया जाता है। उच्च जनसंख्या घनत्व और निम्न तकनीकी गहन आजीविका बसे विशिष्ट क्षेत्रों में अपनाई जाती है। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है और दिए गए कूट के आधार पर सही उत्तर का चयन करिए। कथन है एक पौधा जिसमें नाइट्रोजन की कमी है, छोटे कद का विकास और हल्के हरे पीले रंग की पत्तियों जैसे लक्षण दर्शाएगा, सही है। कारण है कि नत्रजन हरी पत्ती के विकास के लिए जिम्मेदार है, बिल्कुल सही। यहाँ पर कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन का सही स्पष्टीकरण है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित जीवों पर विचार कीजिए। यहाँ पर तीन जीव दिए गए हैं, एगैरिकस, नास्टाक और स्पाइरोगायरा। इसमें से कौन जैव उर्वरक के लिए प्रयुक्त होता है? तो सही उत्तर केवल नास्टाक यानी ऑप्शन बी। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। जैव उर्वरक के रूप में राइजोबियम, एजेटोबैक्टर, एजोस्पिरिलम और नील हरित शैवालों का प्रयोग लंबे समय से होता आ रहा है। इसमें नील हरित शैवाल का संबंध साइनोबैक्टीरिया, जेनस नास्टाक या एनाबीना या टालीपेथ्रिकस या ओरोलिसिस से है। ये जैव उर्वरक वायुमंडलीय नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है किसी भी अफ्रीकी देश में चाय का बागान नहीं है, ये गलत है। और चाय के पौधों को उच्च ह्यूमस युक्त उर्वर मृदा की आवश्यकता होती है, सही है। तो ए गलत और आर सही, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में किन्हें स्वर्णिम अर्धचंद्र में शामिल किया जाता है? स्वर्णिम अर्धचंद्र, तो यहाँ पर अफगानिस्तान, ईरान और पाकिस्तान, एक दो चार, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अर्धचंद्र क्या है? तो स्वर्णिम अर्धचंद्र में मध्य और दक्षिण एशिया के अफीम उत्पादक और निर्यातक देशों को शामिल किया जाता है। इस क्षेत्र में अफीम का अवैध तरीके से उत्पादन और व्यापार होता है। स्वर्णिम अर्धचंद्र के अंतर्गत पाकिस्तान, ईरान, अफगानिस्तान के क्षेत्रों को शामिल किया जाता है। इराक स्वर्णिम अर्धचंद्र का भाग नहीं है। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है यूरोप के भूमध्य सागरीय क्षेत्र में व्यापारिक अंगूर की खेती विशिष्ट है, सही है। कारण है कि उसका पचासी प्रतिशत अंगूर शराब बनाने के काम में आता है, तो बिल्कुल सही। कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की सही व्याख्या करता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में से कौन एकमात्र चुकंदर से चीनी तैयार करता है? फ्रांस, यूक्रेन, जर्मनी या इटली? तो सही उत्तर यूक्रेन हो जाएगा। दोस्तों यूक्रेन में लगभग संपूर्ण चीनी चुकंदर से तैयार की जाती है।
अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करना है और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करना है। कहवा तो साओ पालो पठार, जूट गंगा डेल्टा यानी पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में, चावल यांगसीटी मैदान और गेहूं प्रेयरी मैदान में। तो तीन चार दो और एक, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न और कृषि और पशुपालन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का ये लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों। यहाँ पर इसमें आप देखिए पूछा गया है कि सूची एक का प्रयोग करके जो है सूची दो के उत्पादक क्षेत्रों से मिलान करिए। कहवा तो साओ पालो पे, इसके अलावा चावल सिक्यांग बेसिन में, गेहूं कहाँ पर ह्वांगहो बेसिन में और चाय कैंडी बेसिन में उत्पादित किया जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, आप देख सकते हैं दो एक चार तीन, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। चीन की यांग सिटी क्यांग और सिक्यांग नदियों के घाटी में चावल का उत्पादन होता है। ह्वांगहो और सहायक नदी बेसिन में शीतकालीन गेहूं का उत्पादन होता है। ब्राजील का साओ पालो क्षेत्र कहवा उत्पादन के लिए है और श्रीलंका का कैंडी बेसिन ये चाय उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो विश्व के भूगोल के अंतर्गत कृषि और पशुपालन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन। इसमें हमने उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को शामिल किया है जो प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए हैं और आगामी परीक्षाओं के लिए अति संभावित हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा ताकि परीक्षाओं में जब ये प्रश्न पूछे जाएं तो आप उनको सही सही अटेम्प्ट कर सकें। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।